नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Meen राशि वालों, अक्टूबर नवंबर 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मीन राशि, चलिए जानते हैं आपके करियर, आपका व्यवसाय, आपका लव लाइफ, आपकी शिक्षा, तमाम चीज़ें इस अक्टूबर नवंबर में कितना बदलने वाला है और कितना अच्छा होने वाला है। तो शुरुआत करते हैं आपके करियर से। तो करियर के मामलों में आपके लिए ये जो अक्टूबर नवंबर का महीना है, बस ये समझ लें कि आपके लिए कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं तो थोड़ी परेशानियां भी हैं। अभी अक्टूबर के महीने की शुरुआत में सूर्य आपके सप्तम भाव में है, मंगल सप्तम भाव में है, तो आपके लिए चीज़ें आपके पक्ष में हैं। हालांकि मंगल मांगलिक दोष बनाकर बैठे हैं, लेकिन 17 अक्टूबर को सूर्य अष्टम भाव में जाएंगे और 22 अक्टूबर को मंगल अष्टम भाव में। तब यहाँ पर स्थिति थोड़ी आपके पक्ष से, पकड़ से कमजोर होगी, क्योंकि उतना अच्छा नहीं है। शत्रु विरोधी भी एक्टिव हो जाएंगे। अष्टम भाव में सूर्य मंगल कहीं ना कहीं आपके जीवन में थोड़ी परेशानियां डालेगा। लेकिन शुरुआत की अगर हम बात करें, जो लोग व्यवसायी हैं बहुत अच्छा है, स्थितियां आपके पक्ष में हैं, लाभ के अवसर मिलते रहेंगे। पार्टनरशिप में काम करते हैं तो संबंध बेहतर रहेंगे और संबंधों को बेहतर बनाए रखें। जरूरत से ज़्यादा भरोसा करना ये चीज़ें ठीक नहीं है। तो जो भी करें कलम कागजात लेकर तमाम चीज़ें एकदम से ईमानदारी के साथ पारदर्शिता रखें तो बढ़िया रहेगा। और दूसरी बात, 17 अक्टूबर को सूर्य के अष्टम भाव में जाने से थोड़ी समस्याएं बढ़ेंगी, मानसिक भी और शारीरिक भी। और जैसे ही बारह, बाईस अक्टूबर को मंगल अष्टम भाव में जाएंगे, सूर्य के साथ हो लेंगे, तब मुश्किलें ज़्यादा बढ़ाएंगे, क्योंकि शत्रु विरोधी यहाँ पर आपको परेशान करने के बहुत सारे रास्ते ढूंढेंगे या फिर परेशान करने के लिए आप सक्रिय हो जाएंगे। तो सावधानी आवश्यक है। धन की बात करते हैं। देखिए, इस समय धन तो बहुत आएगा, क्योंकि अक्टूबर के महीने में धन आने के एक से कहीं ज़्यादा स्रोत बन रहे हैं। ऊपर से आपके एकादश भाव में देवगुरु बृहस्पति जो आपके राशि के स्वामी और शनिदेव दोनों विराजमान हैं और दोनों की दृष्टि धन भाव पर है, तो यकीनन आपके इनकम बढ़ेंगे, धन वृद्धि योग बनेगा। कारोबार में आपको लाभ होगा। अब यहाँ पर आय के कुछ अलग स्रोत भी बनेंगे। हालांकि 22 अक्टूबर को मंगल अष्टम भाव में प्रवेश कर रहा है, तो यहाँ से आकस्मिक धन लाभ के योग भी बनाएगा। फंसा हुआ रुका हुआ धन भी मिलेगा। गुप्त स्रोत से धन आने के योग बनेंगे, खासकर गुप्त स्रोत यानी कि जैसे आपने कहीं लॉटरी, जुआ, सट्टा, अब ऐसा नहीं है कि बिना सोचे समझे मत खरीदिएगा, नहीं तो लॉस हो सकता है, पर गुप्त स्रोत, आकस्मिक धन जैसी चीजें हैं।
इस महीने में चूँकि एक बात का ध्यान रखना है कि लोभ में आकर गलत तरीके मत अपनाएं, वरना आप फंस भी सकते हैं। इसलिए थोड़ा संभल के, खर्चे बढ़े हुए हैं तो खर्चों से भी थोड़ा कंट्रोल करना होगा। स्वास्थ्य की बात करते हैं, थोड़ी सी भी अगर आप असावधान होते हैं तो परेशानियां ज़्यादा बढ़ जाएगी। सूर्य मंगल सप्तम भाव में है सत्रह अक्टूबर तक, तो बुध भी आपके दो अक्टूबर को वक्री बुध भी आ रहे हैं, तो ऐसे में क्या होगा ना, थोड़ा सा स्किन प्रॉब्लम है। अगर पहले से आपकी स्किन प्रॉब्लम परेशान की हुई है तो तुरंत ही आप डॉक्टर के संपर्क में रहें, क्योंकि यहाँ पर लापरवाही ना करें, क्योंकि जैसे ही सूर्य मंगल अष्टम भाव में जाएंगे तो इस समय भी रक्त संबंधी परेशानी या स्किन संबंधी परेशानियां परेशान करेगी, इसलिए आप कोई भी लापरवाही मत करें। जहां तक संभव हो यात्रा कम करें और करते हैं तो बहुत सावधानी के साथ करें, क्योंकि यहाँ पर वाहन दुर्घटना योग बने हुए हैं। रोड क्रॉस करने के समय सावधान रहें, बहुत आवश्यक है। हनुमान चालीसा पढ़ के ही दिन की शुरुआत कीजिएगा, आपके लिए बढ़िया रहेगा। अगर हम आपके वैवाहिक जीवन या लव लाइफ की बात करें तो आपके रिश्तों में प्रेम है। देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव पंचम भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, तो यकीनन आपका प्रेम का रिश्ता और मजबूत होगा और गहरा होगा और एक दूसरे पर विश्वास बढ़ेगा। आप हो सकता है एक दूसरे से विवाह करने की सोचें। तो अगर आप ईमानदारी के साथ गंभीरता बनाए रखते हैं तो लव मैरिज होने के प्रबल योग बन रहे हैं, जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं खासकर उनके लिए। लेकिन अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं तो एक्स्ट्रा मेडिकल अफेयर जैसी चीज़ें हैं तो उनसे बचना होगा, नहीं तो कलंक लग सकते हैं, ध्यान रखें। दूसरी तरफ वैवाहिक जीवन के लिए एक बात और है, सूर्य मंगल शुरुआत में सप्तम भाव में है, थोड़ा सा जीवन साथी के स्वभाव में गुस्सा है, थोड़ा सा रिश्तों में दूरियां हैं, वाद विवाद हैं, छोटे मोटे टकराव हैं, इनसे निकलिए। मंगल सूर्य जब अष्टम भाव में जाएंगे तब जीवन साथी के स्वास्थ्य के ऊपर निगेटिव प्रभाव है, इसका भी ख्याल रखिए, धैर्य से काम लें। और अगर हम पारिवारिक जीवन की बात करें, थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव तो है, क्योंकि रिश्तेदारों के कारण आपके रिश्ते में कड़वाहट दिखती है, आपके विचारों में उतार चढ़ाव दिखती है, तो इसका भी आपको ख्याल रखना होगा। और बुध, वक्री बुध जब सप्तम भाव में दो अक्टूबर को आएंगे तब हालांकि थोड़ा सुधर रहेगा, स्थिति सुधरेगा, लेकिन फिर भी तनाव तो है, तो परिजनों के साथ वाद विवाद दिख रहे हैं, जीवन साथी के साथ रिश्ते खराब ना हो जाए इसका ख्याल रखना है, थोड़ा मानसिक तनाव है। और इस समय कुंडली में जो स्थिति बनी हुई है वो भाई बहनों के लिए बेहतर है, क्योंकि आपके राशि के स्वामी गुरु यहाँ पर बेहतर फल दे रहे हैं। तो पीली हल्दी की गांठ आप अपने पास हमेशा रखें या धारण कर सकते हैं, या फिर आप सोना अगर चाहें तो धारण कर सकते हैं, आपके लिए उत्तम रहेगा।
तो आपके लिए ये महीना चूँकि राहु केतु का प्रभाव अधिक है तो परिवार में छोटे मोटे कलह है, इसलिए आपको धैर्य रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि थोड़ा सा आपको यहाँ पर वाद विवाद से भी बचना है और हनुमान जी के शरण में रहें तो वो सर्वोत्तम होगा। शत्रु विरोधी पर नजरें बनाए रखें, किसी पर भी अंधा विश्वास ना करें और कोई भी व्यवसाय में कोई भी समझौता, आप जैसे कि कोई आकर्षक प्रस्ताव है तो बिना सोचे विचारे आगे ना बढ़े, वरना आप फंस सकते हैं। जो भी करें सोच समझ कर करें, धैर्य के साथ करें। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया वक्त है, क्योंकि मन में जो आशंकाएं हैं उनसे बाहर निकलने के लिए आपको थोड़ा मेहनत करना है। सरकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो जॉब प्राप्ति के योग बने हुए हैं। लव लाइफ की बात करते हैं तो देखिए, आपका तो लव मैरिज होने के योग है और अगर आप अविवाहित हैं तो रिश्ते की बात हो सकती है, रिश्ता तय हो सकता है। बस थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना है, खान पान का ध्यान रखना है और मन में कुछ बातें दबी हुई हैं, उलझने हैं, उनसे बाहर निकलिए। समस्याओं का समाधान ढूंढना आवश्यक है, ये बहुत आवश्यक है आपके लिए। और संभव हो तो आप शनिवार के दिन जो निर्धन व्यक्ति है, खाने पीने की वस्तु उनको आप दे सकते हैं। इससे भी जो भी थोड़ी बहुत परेशानी है आपके जीवन में, उनसे आपको मुक्ति मिल जाएगी। अगर हम बात करें नवंबर के महीने की, तो नवंबर का महीना का उत्तरार्ध जो है, यानी कि सूर्य के राशि परिवर्तन, जैसे ही सूर्य नव, आपके नवम भाव में जाएंगे, वहाँ से स्थिति एकदम से पलटती हुई आपके पक्ष में आएगी, एकदम से हंड्रेड परसेंट हंड्रेड डिग्री पर पलट जाएगी, तो चीज़ें फिर से आपके पक्ष में आने लगेगी। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद। फिर मिलेंगे, फिर बातें करेंगे।